नमस्कार, AajKiKhabar में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। गणेश चतुर्थी का त्योहार नजदीक आ गया है। हर साल की तरह इस बार भी ganpati bappa को लेकर आम लोगों में काफी उत्साह देखने को मिल रहा है। इसी कड़ी में लखनऊ की अक्षय समिति भी गणेश उत्सव मनाने वाली है, जिसको लेकर तैयारियां लगभग पूरी हो गई हैं। बता दें कि बीते 13 सालों से अक्षय समिति लगातार गणेश उत्सव का आयोजन करती आई है और इस साल 14वां गणेश उत्सव मनाने की तैयारियां लगभग पूरी हो गई हैं। इस बार पुरी के जगन्नाथ मंदिर की थीम पर गणेश पूजा का पंडाल सजाया गया है, जो कि बेहद अद्भुत है। लखनऊ के papermillcolony में 7 सितंबर से इस उत्सव का आयोजन होगा, जो कि 15 सितंबर तक चलेगा। इसमें तरह-तरह के कार्यक्रम भी आयोजित किए जाएंगे। इसी को लेकर अक्षय समिति द्वारा प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित की गई। सुनिए आयोजनकर्ताओं ने उत्सव को लेकर क्या कुछ जानकारी दी।
देखिए, ये हमारा फोर्टीन्थ ईयर है और ये लखनऊ की दूसरे नंबर की सबसे बड़ी गणेश पूजा है। ये हमारा कार्यक्रम स्टार्ट होगा सेवन सितंबर से लेके पंद्रह सितंबर तक की। विशेषताएं जो इस वर्ष हम लोग ने अपने गणेश पूजा में इंक्लूड की है वो है सबसे बड़ी बात कि ये जैसे लास्ट ईयर हमारा था केदारनाथ मंदिर के ऊपर थीम, इस साल आप देख पाएंगे पंडाल ऑलमोस्ट रेडी हो गया है और इस बार हम लोग ने रखा है जगन्नाथ धाम का थीम। जगन्नाथ धाम इसलिए सिलेक्ट किया गया क्योंकि एक हिंदुओं का सबसे बड़ा धाम है और बहुत लोगों को उसके बारे में जो रोचक बातें हैं हमारे जगन्नाथ धाम को लेके वो सब नहीं पता है। तो इसलिए ये हुआ कि इस बार हम लोग जगन्नाथ धाम थीम को सिलेक्ट करते हैं और उसके बारे में जितनी भी रोचक बातें हैं, कथाएं हैं, वो सब हम लोग शो करेंगे एक गैलरी की तरह कि लोग आए, वो जाने, बीच-बीच में उसके ऑडियो क्लिप्स चलेंगे, वहाँ के क्या-क्या कथाएं वो सी फेमस थी उनके ऊपर। दूसरी बात, जब हम लोग गणेश पूजा के ऊपर आते हैं, अब ये धीरे-धीरे ये पूजा बहुत अच्छे स्तर पे पहुंच गई है, लखनऊ की बड़ी पूजाओं में से एक हो गई है। इसमें हमारे AajKiKhabar का बहुत अच्छा योगदान है क्योंकि आप लोग ने हम लोग को बाहर के बहुत लोगों से जोड़ा है उसके अपने मीडिया के थ्रू। दूसरी चीज़, इस बार जो हमारी जो गणेश मूर्ति जो आ रही है वो लखनऊ की सबसे बड़ी मूर्ति होगी, जिसकी हाइट 11 फुट की होगी। एक तो वो विशेषता हो रही है और वो जैसे एक बादशाह की तरह आते हैं, इस बार वो वाली थीम में ही मूर्ति बन रही है, तो थोड़ी नई चीज़ें हम लोग ने इंक्लूड की है। साथ ही साथ एक ऐसा कार्यक्रम मनाया जाता है जिसमें परिवार के साथ सब लोग सम्मिलित हो पाए और आए और अपने कल्चर को चेरिश करे कि हमारा मतलब हिंदू कल्चर इतना रिच है, उसको एंजॉय करे। बच्चे लोग आते हैं, उनके लिए झूले और इन सब का प्रबंध होता है। पूरी फैमिली जब आती है उनके लिए अलग अलग खाने के व्यंजन के स्टॉल्स लगेंगे, आएंगे तो वो लोग यहीं पे सब उनको खाना भी खा सकते हैं। और साथ ही साथ कल्चरल प्रोग्राम्स रोज़ के रोज़ हमारे शाम को आठ बजे से होते हैं, जिसमें अलग अलग ग्रुप्स यहाँ पे किसी दिन डांस ड्रामा है, किसी दिन भजन संध्या है, उस तरह से प्रोग्राम्स होते रहते हैं। और एक हम लोग एक ऐसा ही माहौल बनाते हैं जिसमें सब लोग सम्मिलित होके एक एक साथ आके, मतलब पूरा जैसे हमारी ये कॉलोनी है, papermillcolony की है, तो सब लोग मिल के एक समारोह को हम लोग मनाते हैं। और इसी चीज़ से हम लोग इस चीज़ को और एनकरेज करना चाहते हैं कि लोग ये अपनी अपनी जगह पे जहाँ जहाँ भी है थोड़ा सा जुड़े, कोई भी हम, क्योंकि हमारे जो फेस्टिवल्स है वो इतने अच्छे अच्छे फेस्टिवल्स हैं, वो मिल के मनाए। तो हम लोग सबके लिए यही बोलेंगे कि आप लोग भी साथ में आओ, अपने ही एरिया में मनाइए, छोटे स्तर पे मनाइए, मिल के मनाइए। उससे अब इस चीज़ का बहुत इंपॉर्टेंस है। मतलब कोरोना के बाद से सब लोग ने देख लिया किस तरह से हम लोग मतलब इधर उधर सब एक अलग ही क्योस था। तो अब हम लोग के लिए, अब हम लोग लोगों से यही कहते हैं कि हमारा, आप अपने कल्चर को एंजॉय करो, फेस्टिवल्स को एंजॉय करो और आसपास के लोगों को बाहर निकाल के उन लोगों से कहो कि भैया आके मिल के हम लोग फेस्टिवल्स मनाते हैं। तो हमारे अक्षय समिति जो यहाँ पे papermillcolony में जो गणेश पूजा हम लोग कराते हैं, इसमें भी हम लोग लोगों से यही इनवाइट, आप लोगों के थ्रू इनवाइट करना चाहते हैं कि इस साल अगर आपके, आपके एरिया में नहीं हो रहा तब भी आप आइए, पूजा का आनंद लीजिए। रोज़ शाम को आरती होती है। सबसे अच्छी विशेषता एक हमारे पूजा की ये है कि हम लोग एक शाम को सात बजे सामूहिक आरती करेंगे। सामूहिक आरती में जितनी इक्कीस से लेके इकतीस थालियाँ वो सभी भक्तजनों के बीच में रिवॉल्व होती रहती हैं कि सब लोग मिल के आप लोग आरती करिए। साथ ही साथ तीन विशेष पुजारी आते हैं जो गंगा आरती भी साथ में करते हैं। देखिए।
फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए AajKiKhabar।